नमस्कार, MPLive में आपका स्वागत है, मैं आपके साथ अंक्यतोरा येक नजर डालते हैं को सुर्खियों पर भारती प्रैस परिशक के अध्यक्ष नयाइधी, जस्टेस चंद्र मूली कुमा प्रसाद और परिशक के सदस्यों ने पोटल पलाश में आज विविन प्रकरोनों में की सुनवाई उद्योग मंत्री राजे इंद्र शुक्लन ने 122 करोर रुपए की लागत से बनने वाली रीवा से सिर्मोर सड़क के चौरी करन कारे का किया भूमि पूजर के लेवं युवा कल्या मंत्री युशिदर राजे सिंधिया से मधिवरदेश वाटर स्पोर्स अकादमी के विजेता खिलाडियों ने की मुलाका और आईए अब खबर दिखते मिस्तार से मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहां से सोयावीन प्रोसेसरस असोसेशन ओफ इंडिया मंडल और इंडरस्वरी के प्रतिनीधी मंडल ने आज भेट की और सोयावीन निर्यात को प्रोचाहित करने की पहल के लिए आभार ग्यापित किया प्रतिनीधियों ने बताये कि मुख्यमंत्री के प्रयासों से केंडर सरकान ने सोयावीन निर्यात को आयतकों के कौंक्लेव में शामिल होने का आमंत्रन भी दिया मुख्यमंत्री शिवरासिंग चोहां ने आज केंडरी सड़क परिवन मंत्री नितन गटकरी का राज की विमान तल पर स्वागत किया मुख्यमंत्री ने गटकरी का आज भोपाल पहुचने पर पुश्ब कोच भेट कर अभिननन किया बोपाल आकर गटकरी मुख्य मंत्री चोहान के साथ गुना के लिए रवाना हो गए इस असलब पर उच्छी शिक्षय मंत्री जैभान सिंग पवईया विधायक रामिश्व शर्मा और सुरेंद्र ना सिंग गणमान ये नागरिक और कारे करता उपस्तित थे मुख्य मंत्री निशक्त जन शिक्षय प्रोटसान योजना के अंतरगर दिव्यांग चातर चातराओं को भी लैप्टॉप और ट्राइस साइकल प्रदान की जाएगी इस योजना में नियुन्तम 50 प्रतिशत अंग के साथ नौभी कख्षा उतरीन करने वाले दिव्यांग चातर चातराओं लाभानवित होंगे पंचायत एवं ग्राविन विकास मंत्री गोपाल भारगम ने यहाँ जानकारे देती हुए बताय कि इस योजना से लगभग एक हजाथ दिव्यांग चातर चातराओं लाभानवित होंगे सुमवार को राजदानी भोपाल के होटल पलाश में भारती प्रैस परिशत ने कोट लगा कर मध्यप्रदेश और छत्यसकर के मामलों की सुनवाई की इस दोराम परिशत के अध्यक्ष नाई मूर्ती प्रसाद और अन्य सदस्यों ने शिकायत करताओं के साथ शासन का पक्ष भी सुना मंगलवार को भी अन्य मामलों की सुनवाई की जाएगी गौरत लबे की भारती प्रस परिशत पाठको, समाचा, पत्रो और पीडित पक्ष द्वारा की गई शिकायतों की सुनवाई अब उन्ही राज्यों में जाकर कर रही है मुख्यमंत्री जिनकरलियान योजना 2018 में पंजीकरत श्रमीकों के मासिक बिलों को सरल करने के लिए सरल बिजली बिल स्कीम और बीपिल उभोकताओं की मुख्यमंत्री बकाया बिजली बिल माफी स्कीम में अब तक 71 लाग से अधिक हिद्गाहियों का पंजीयन हो चुका है इन में से 24 लाग से अधिक का पंजियन सरल बिजली बिल और 47 लाग से अधिक पंजियन बकाया बिजली बिल माफी स्कीम में हुए है दोनों योजनाए एक जुलाई से लागू हुई है पंजियन के लिए प्रदेश के सभी जिलों में विद्यू द्वित्रन कम्पनियों द्वारा शिविड लगाये जा रहे हैं फिलाल इस पुलेटर में तहीं आप बने रहे हैं ये मस्चिवी के साथ नमस्कार